लो जोस्तों कैसे हैं आप सब सुवागत आप से पिकास ब्राइन वीडियो में तो एक new event quest आ रही है एक gifting event एक gifting event आ रहा है sorry तो basically एक gifting event है क्या ये है the year of the pig यानि कि जो Chinese new year है उसकी वज़े से एक new event quest आ रहा है इसमें तीन चीज़े हैं एक तो इसमें है red envelope एक है greater red envelope और इनमें basically है कि इनमें आपको क्या क्या मिल सकता है इसमें gold मिल सकते है यूनिटस मिल सकती है euro crystal charge मिल सकते है और tire 4 के class catalyst fragman crystals भी मिल सकते हैं इस सारी चीज़ा आपको मिल सकती हैं तो दो चीज़ तो होगी red envelope और greater red envelope वाइसी बात है जो greater वाले है उसमें rewards थोड़े अच्छे होगे red वाले में थोड़े कम होगी और एक जो तीसरी चीज़ है वो है red envelope tickets यह ticket आपको इस्तमाल करने अपने friends और alliance members को red envelope send करने के लिए तो कब से यह आएगा यह आएगा 4 फरवरी से और चलेगा कब तक यह चलेगा 18 फरवरी तक तो किस ताइम आएगा हमारे इंडियन टाइम के साब सागर हम बात करें तो चार फरवरी को सुबा साड़े पांच बज़े से स्टार्ट होगा इसमें आपको 14 दिन का एक कैलेंडर मिलेगा उस कैलेंडर में अलग-अलग चीजें होगे हिरो शार्ट होगे, यूनिट्स होगे, रेड एनवलप के टिकेट होगे ग्रेटर रेड एनवलप होगे, और अगर आप डेली 14 दिन तक लोगिन करते हैं गेम ओपन करते हैं, तो आपको आखरी दिन मिलेंगे 1888 की 5 स्टार शार्ट कोई ग्रेस दिन नहीं है, अगर आपने एक दो दिन बीच में छोड़ दिया आप ग्रेस नहीं मिलेगे, आपको आपके जो लास्ट के रिवोर्ड से हों छूट जाएंगे तो इसमें करना यही है बैसिकली आपको अपने टिकेट्स जो हैं आपको टिकेट्स मिलेंगे उन tickets से अपने friends वगेरा को और अपने alliance के members को red envelope send करने है red envelope के tickets हमें सिर्फ उसी में मिलेंगे जो new year का event calendar आएगा 14 दिन का वहीं पर मिलेंगे और इसमें temporary gifting badge मिलेगा जो level 6 या उससे उपर के जितने भी players हैं सबको temporary gifting badge मिलेगा जो 14 दिन तक चलेगा इसमें आप अपने friends वगेरा को किसी को भी gift send कर सकते हैं अगर आपके पास already gifting badge नहीं है तो और इसमें क्या करना है इसमें आप यह दिया आपको कम से कम जो है at least two red envelope send करने पड़ेंगे rewards आपको तभी मिलेंगे कम से कम minimum requirement जो है और दो red envelope send करने की है maximum कुछ नहीं है आप जितने चाहिए उतने send कर सकते हैं और बिना अगर आपके पास ticket नहीं है तो आप send नहीं कर पाएंगे आपको एक message आजाएगा insufficient fund का और कोई तरीका भी नहीं है red envelope tickets को purchase करने का या आपको यह tickets जो है यह calendar से ही ही मिलेंगे और हो सकता है कि जो event quest के rewards आएं rewards में मिल जाएं तो basically ही सारी बाते हैं गाइस lunar new year alliance gifting event की छोटा event है काफी इतना बड़ा नहीं है जितने बड़े rewards नहीं है जैसे की जो पहला gifting event था उसमें थे उसके अगर उससे मुकाबला करें तो थोड़ा छोटा है लेकिन fun है थोड़ा इसमें आपको 888 के poster charts मिलेंगे 8 number जो है वो चायना में lucky माना जाता है इसलिए इसमें 1880 आपको 50 charts मिलने वाले है तो guys उमीद करता हूँ आपके सारे questions solve कर दी होंगे मैंने कल आ जाएगा तो कल अच्छे से और बात करेंगे इसमें देखेंगे क्या क्या आया है कैलेंडर में वीडियो पसंद आएगे तो like कर दीजेगा share कर दीजेगा चैनल का अपने subscribe ने के तो please कर लीजेए मिलते हैं आप से के वीडियो में जहें